वर्क लाइफ बैलेंस, इस पर बात तो ग्लोबली हो रही है, लेकिन एग्जीक्यूट करने की जगह कंपनियों और कुछ सरकारों की कथनी और करनी में अंतर साफ समझ आ रहा है। एक तरफ वो कहते हैं कि हम अपने एंप्लॉइज के लिए या नागरिकों के लिए सबसे बेहतर माहौल मुहैया करा रहे हैं, और दूसरी तरफ वो ही दिन के 14 घंटे काम करने की वकालत कर देते हैं। जी हां, दिन के 14 घंटे काम। किसी फिजिकल वर्कफोर्स इंडस्ट्री में भी इसे थोपना ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर सही कतई नहीं है। फिर यहां तो आईटी इंडस्ट्री की बात हो रही है जो पूरी तरह से मेंटल वर्कफोर्स पर डिपेंड करता है। दरअसल कर्नाटक सरकार आईटी कर्मचारियों के लिए हर रोज 14 घंटे काम करने के नियम का बिल लेकर आ रही है। हालांकि राज्य के श्रम मंत्री संतोष लाड ने सफाई दी और कहा कि टेक सेक्टर वालों से और ज्यादा घंटे काम लेने के लिए उन पर कानून बनाने के संबंध में आईटी इंडस्ट्री दबाव डाल रही है, लेकिन वो इस मामले का मूल्यांकन कर रहे हैं। मंत्री लाड का कहना था कि सरकार अभी भी विधेयक को परख रही है, जिसमें सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल हर रोज 14 घंटे काम करने के लिए मजबूर होंगे। हालांकि बीजेपी इस विधेयक का लगातार विरोध कर रही है। बीजेपी ये कहती है कि इस मसले पर चर्चा की जरूरत है, सरकार इस मामले पर एक तरफा फैसला कतई नहीं ले सकती। बता दें कि आईटी क्षेत्र के कर्मचारी और ट्रेड यूनियनों ने पहले ही इस कदम का विरोध कर दिया है और इसे अमानवीय बताया है। बता दें कि आईटी क्षेत्र के कर्मचारी और ट्रेड यूनियनों ने पहले ही इस कदम का विरोध कर दिया है और इसे अमानवीय बताया है। विरोध के चलते सरकार इस बिल पर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है। कर्नाटक के लेबर मिनिस्टर ने क्या कहा वो भी अब आप जान लीजिए। दरअसल मंत्री संतोष लाड का कहना था कि आईटी इंडस्ट्री के दबाव के कारण ही ये बिल हमारे पास आया है। आईटी मिनिस्टर प्रियंक खड़गे खुद इस प्रस्ताव को लेकर नहीं आए हैं। उद्योगपति हम पर 14 घंटे काम करवाने का विधेयक पारित करने का दबाव बना रहे हैं। हालांकि ये बिल हमारे पास है और श्रम विभाग इसका मूल्यांकन कर रहे हैं। आईटी प्रमुख और बड़ी कंपनियों के मालिकों को इस पर चर्चा करने की जरूरत है। अब आपको नियम समझाते हैं कि नियम क्या है। फेरबदल की गुंजाइश राज्य सरकार कर्नाटक दुकानें और वाणिज्यिक प्रतिष्ठान अधिनियम 1961 में संशोधन करने की योजना बना रही है। नए प्रस्ताव में कहा गया है कि आईटी, आईटीईएस, बीपीओ सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारी को एक दिन में 12 घंटे से ज्यादा काम करने की अनुमति होगी। इसे प्रति हफ्ते 70 घंटे किया जा सकता है। हालांकि लगातार तीन महीनों में 125 घंटे से ज्यादा काम करने की अनुमति नहीं दी जा सकती है। हालांकि इसमें इसका स्पष्ट उल्लेख नहीं है, लेकिन कर्नाटक राज्य आईटी और आईटीईएस कर्मचारी संघ के अनुसार नया संशोधन विधेयक हर रोज 14 घंटे काम करने की अनुमति देता है। यह मौजूदा कानून को पूरी तरह से बदल देगा। अभी ओवरटाइम समेत प्रतिदिन अधिकतम 10 घंटे काम करने की अनुमति होती है।
ने सरकार से दोबारा विचार करने के लिए आग्रह किया है और इस बीच सिर्फ कर्मचारियों की तरफ से ही नहीं बल्कि कर्नाटक राज्य IT ITES कर्मचारी संघ यानी कि KITU ने भी कर्मचारियों के बीच बढ़ते तनाव को देखते हुए राज्य सरकार से इस कदम पर दोबारा विचार करने का आग्रह कर दिया है। साथ ही KITU ने आगे रिसर्च का हवाला देते हुए कहा कि लंबे समय तक काम करने से IT कर्मचारियों की सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। एक बयान में KITU जनरल सेक्रेटरी सुहास अडिगा ने मनी कंट्रोल को बताया कि वो संशोधन कंपनियों को मौजूदा तीन शिफ्ट सिस्टम के बजाय दो शिफ्ट सिस्टम अपनाने की अनुमति देगा, जिससे एक तिहाई कर्मचारियों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कर्नाटक सरकार कॉरपोरेट हितों को खुश करने की उत्सुकता में लोगों के व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन के मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा है। अगर ये 14 घंटे की अनुमति मिल जाती है तो इंटरनेशनल लेवल पर भी ये एक कानून का उल्लंघन होगा। जहां कर्मचारी ये मांग कर रहे हैं कि उनको मानसिक तौर पर थोड़ी राहत मिले, वहीं दूसरी तरफ कर्नाटक सरकार पर IT कंपनियां ये दबाव डाल रही हैं कि हमारे पास में अब इतने कर्मचारी नहीं बचे, इसीलिए आप 14 घंटे वर्क आवर कर दीजिए।